फ्रेंड्स इन एक्सराइज को अगर हम रामगवान एक्सराइज बोलें तो सायद बिल्कुल भी गलत नहीं होगा क्योंकि यह जो एक्सराइज जो मैं अभी आपको बताने वाली हूं इतनी ज्यादा एफेक्टिव है आपकी पेट की चर्वी को बहुत तेजी से कम करती है इ अगर आपने सब कुछ ट्राइ कर लिया अगर आपकी पेट की चर्वी नहीं जा रही है तो आप इन एक्सराइज को आज से ही फोलो करना स्टार्ट कर दीजे और मैं आपको ग्यारंटी दे रही हूं कि अगर आपने इन एक्सराइज को अच्छे से पांसे लेकर साथ दिन बहुत कर लिया तो आपकी पेट की चर्वी पूरी तरीके सब्सक्राइब हो जाएगी लेकिन आपको करना वैसे ही है जैसे मैं अभी आपको बताने वाली हूं तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं मैं आपको बताती हूं इन सिंपल सी एक्सराइज को जी हां एक्सर जी करा ऀसके लिए सबसे पहले चये होगा आपको इस तरीके से कोई भी पतला सा कुष्यं तकिया या कमर की नीचे इसको लगा लेना है और गया इस तरीके आप में सेफ में आना स्टार्ट हो जाएगा लेकिन अगर आपको कमर दर्द की जादा सिकायत रहती है तो आप इस एक्सेसाइज को नहीं करेंगे अपने दोनों हाथों को बिल्कुल सीधा कर लेना है यहां पर हमें अपर बोडी पर इस पर कोई भी इफेक्ट नहीं डालना ह हाथों को बिल्कुल सीधा रखें थीरे थीरे अपने दोनों पैरों को उठाना है उपर की तरफ लाना है यहां पर पैर के जो पंजे हैं वो बिल्कुल सीधे हो जाते हैं हमारी तरफ अंदर की तरफ और यहां से फिर बापस इस तरीके से यह आपको करना है यह वान बापस टू सीधा पैर को रखना है थ्री फोर बिल्कुल धीरे धीरे करना है अगर आप इसको जल्दी जल्दी करेंगे तो फिर हमें इसका ज्यादा चारे जिल्च नहीं मिलेगा सेवाल एट नाइन टैन बापस बहुत पावरफुल एक्सेसाज है किशन को अपने कमर के नीचे लगा कर करते हैं तो आपके पेट पर बहुत ज़्यादा एफेक्ट होता है आपका पेट बहुत अच्छी से खिचता है इस पेस लिए आपका जो लोवर बैली है जो पेट का निचला हिस्सा होता है पेसे हमारा लटक जाता है उसके लिए यह अक्साज बहुत अच्छी है आपको करना है इसको सिर्फ 10 बार और 10-10 के आपको करने है इसके ठी सेट एक बार हमने 10 बार कर लिया फिर तोड़ा सा रुख जाए उसके बाद फिर एक बार फिर 10 बार करना है बीच बीच में rest लेना है देखिए next exercise कौन सी है आपको क्या करना है सबसे पहले इस तरीके से लेट गए और आपनी कोहनी का हलका सा support लेते हुगे हमें इस position में आ जाना है यानि कि हलकी से हमें अपनी upper body को उठा लेना है और अब आपको क्या करना है पैर को मोलना है सास को छोड़ते वे आएंगे और फिर बापस जाएंगे तो सास का इसमें हमें ध्यान रखना है कैसे करेंगे one बापस two three four five six seven eight आपको क्या है इतना ही अपनी body को लाना है अब पूरा इस तरीके से करेंगे तो फिर साइद ना उठ पाए अगर आपका पेट जादा होगा अगर आप पहली बार कर रहे हैं मैं इस तरीके से कर सकती हूं लेकिन आपको इधर तक ही रुख जाना है ठीक है जब आप इस exercise को करेंगे तो यहां पर हलका हलका सा पैन महसूस होगा यहां पर इस तरीके से क्योंकि यह जो मसल्स है ना हमारे जो जम गए हैं एक जगे पर यहां पर फैट जमा हो गया है तो यहां पर क्या होगा हलका सा खिचाब होगा तो आपको घबडाना नहीं है कि पैन हो रहा है तो सायद exercise गलत है जी नहीं यह अगर आपको हो रहा है इसका मतलब exercise अपकी perfect है और आपके उपर work कर रही है और 15-15 के आपको करने है इसके 2 set बस अब देखिए next exercise इसके लिए हमें क्या करना होगा अगेन हम अपने जो तक्या का हेरिया है इसके नीचे लगा लेंगे हलका क्योंकि यह जो पेठ है हमारा यही सबसे बड़ी problem होती है तो नों पैरों को धीरे धीरे उठाना है हलका सा अपने घुटनों को बैंड करके इस तरीके से हमें इस position में आ जाना है अब आपको क्या करना है आप चाहिए तो अप लेकिन हमें फ्लोर पर टच नहीं करने देना है यहां से ही वापस लाना है बस चलिए one two यहां पर बहुत दवा महसूस होगा आपको खिचाव महसूस होगा four, five, six, seven टच नहीं करना है बस यहां से ही बापस eight, nine, ten करेंगे ten, nine, eight, seven, six अगर आपको hold करने प्रोब्लम होती है तो पकड़ सकते हैं इस तरीके से five, four, three, two, one यह आपके थाई का फैट भी बहुत तेजी से रेडियोश करती है और आपका पेट कम नहीं हो रहा है आपने सारी एक्सेसाइज से ट्राई कर ली तो आप इस एक्सेसाइज को ट्राई करिए होई ही नहीं सकता है कि आपका फिर पेट कम ना हो बहुत तेजी से कम होगा अब झो हमारी पेट के कम करने की लास्ट एक्सेसाइज है जो आसान है लेकिन बहुत सुपर अपको लीटेत से बैठना है और अपने चीज़ को रख सकते हैं इस तरीके से थोड़ा सा मोड लेती हूं मैं अपने इस तरीके से उठाएगे तक कि इस हिस्से पर थोड़ा सा दवाब हो और वास वान टू थ्री यह आपके कोर मसल्स को टाइट करती है अगर आपके साइड पर फैट है तो वो कम करती है और पेट का इस पेसली यह एरिया है इसको सबसे ज़्यादा टारगेट करती है बहुत तेजी से आपका पेट कम होता है और यह बिलकुल नॉर्मल सी एक्सेसाज है जो मैंने आपके साथ साइड कई वास शेयर भी की हुई है तो यह जो मैंने सारी एक्सेसाज आपको बताई है इनको आपको टू-टू-3-3 सेट में करना है आपको अपने कमफर्ट के हिस मुझे सब्सक्राब नहीं किया था तो अभी कर दीजे कोई बात नहीं है सावी घंटी वाला बटन जल दवाए लाइक करें